मेंधर की पंचायत छजला मिदल स्कूल बॉर्डर के मन्कोट ब्लॉक में सब दिवीजन मेंधर को हाइ स्कूल का दर्जा मिला है जिसके लिए सरकार द्वारा हाइ स्कूल के लिए एक भवन को मनजूरी दी गई थी और इसका काम कई सालों से चल रहा है पुराने मध्यवे द्याले के भवन में दो कमरे है जिसमें दसकक्षाओं के बच्चों को बैठने के लिए बड़ी कथिनायों का सामना करना पड़ता है इस स्कूल में कम से कम धाई सो चात्र पड़ते हैं PNI के लिए मेंधर से तारिक खान की रिपोर्ट माइनम इस मारीन को सर आई रिडिन नाइन्थ क्लास माइ स्कूल ने में गवर्मेंट हाई स्कूल चजला मैं आपको ये बताना चाहिए हूं कि हमारे स्कूल में फर्स से लेकर क्लास तक है और यहां यहां क्लासे मतलब जादा है और क्लासरूम बिल्डिंग्स क्लासरूम पूरी समार kort यह बताना चाहिए कि यहां बीलडिन्ग पूरी कवर होनी चाहिए और पूरी क्लास जितनेordon engagements अबस हमारे धी यह जो मारी नीचे बील्डिंग बंद नहीं ती यहां भी बन नहीं है इसलिए हमारी स्कूल की जो यह लेंड है एकम है बच्चे भी बाइर बैठते हैं को मैं लेंड हमारी बील्डिंग पूर नहीं है हम इसलिए बोर रहे हैं कि जल दजल हमारी यह स्कूल की जो बील्डिंग हमें दीजए नैमिजे निसरीन कसर यह स्कूल दोजर साथ में बना था अब 15 साल हो चुके मगर इसकी बील्डि पर शजला मीडिया का नहाइद ममनून हूँ मश्कूर हूँ कि आप हमारी एक ही काल पर यहां आए और आप पहले भी आए और इसके बाद भी आपने हमें तावन किया और आज जो आप यहां आए और यह हमारा बहुत ही जैनवान बहुत ही बहुत ही एक मैं कहूँगा कि बहुत ही इंपॉर्टेंट मामला है जो आज हम डिसकस का रहे हैं यह चजला उपर पंचायत के यह दो हमारी पंचायत हैं शज कि इस्वी सदी में भी अगर हमारा यह हाल है तो हमने एक होगा कि हमारी बदकिस्मती रही तो मैं आज आपके जरिया आप मीडिया के जरिया में एड्मिस्रेशन से एक जार्श करूंगा कि खसूसें डीसे साब जो पुंच हमारे राउल यादो साहब हैं उसके जार्श इस बिल्डिंग को जल दस जल कंप्लीट किया जाए ताकि यहां हमारे बच्चे जो हैं खसूसन हमारी बच्चिया नोजोन बच्चिया हैं वह बहुत खुले आसमान के थेले कि मेरे ख्याल से मैं यह अगर कहूं तो हक जानब होगा कि 15 साल पहले इसकी टेंडिंग हुई थ किसे कितना पैसा था और आगे क्यों नहीं बन सकी, यह तो मैक में बिता सकता है, लेकिन जहां तक यह तलक है, इसका कि हमारे बच्चे कहां बैठते हैं, आई कलासिस के बच्चे के बच्चे जो ह का होना जरूरी था जब स्कूल के जब स्कूल में हों गई दोई कमरे तो दो कमरों में बच्चे कहां बैठेंगे बच्चियां कहां बैठेंगी स्टाफ कहां बैठेगा इसके बारे में एडमिस हैं आपके चैनीर का मादम से मैं अलजी साब से मरोज सेनर साब से गजार्श कर करूंगा आपके मायदिम से कि राउल यादो साहब कि एक दिन खदारा खुद आएं विजिट करें आके देखें कि यह क्या यह स्कूल जो है यह हाई स्कूल बिल्डिंग के जो जहां दो कमरों में बच्चे बैठे हुएं कि यह इनसाफ है और जो बिल्डिंग नहीं बनी है क द्वाम के साथ इनसाफ है मैं आप मीडिया अजरात का बहुत बहुत मौनून हूं कि आपने हमारे इन मसाहिल को जो अबाने में मारी मदद की है मैं अमीद करता हूं कि एड्मिस्ट्रेशन खुसी तोथ पर अलजी इंतजामिया जो है इस पर कोशिश करेंगे और कोई मनास सब फैसरा लेंगे ताकि हमारी बच्चों की प्राब्लम जो है मैंने जसे पहले भी गजार्श की एक पर फिर मैं गजार्श करूंगा एड्मिस्ट्रेशन से मेरी अपील रहेगी कि इस बिल्डिंग की कंस्ट्रेक्शन से मतलब एक जामिया इनकवारी होनी चाहिए पता ल बिल्डिंग कंप्लीट हो सकते बच्चों की प्राब्लम जो है हलो शुक्र है